हिंदी बाइबिल मेसेज प्रेयर सेंटर में आपका स्वागत है रोजाना हजारों लोग हमारे साथ सुभह शाम की प्रार्थना में शामिल होते हैं तथा बहुत लोग हमारे प्रेयर टावर के माध्यम से रोजाना प्रार्थना करवाते हैं लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें परमेश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष अपना वचन सुनाऊंगा या फिर सिखाऊंगा मैं तुझे अपना वचन बताऊंगा मैं तुझ पर अपने वचन को परकट करूंगा मिन्स परमेश्वर टीचर है परमेश्वर हमें सिखाने वाला परमेश्वर है यदि आज आप अपने जीवन में कुछ बातों को सीखना चाहते हैं अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं सफल होना चाहते हैं तो परमेश्वर की करीबी में जाएं वो आपको right teaching देगा वो आपको सही सिछ्चा देगा वो आपका मार्ग दर्सन करेगा वो आपको सही रास्ता बताएगा यहाँ पर उसने यर्मिया से कहा यर्मिया जा, एक कुमार के घर में जा और उस घर में मैं तुझे स्थे बातचीत करूँगा मैं तुझे सिखाऊंगा आगे हम लोग देखते हैं तीन पद में लिखा है कि सो मैं कुमार के घर गया और क्या देखा कि वह चाक पर कुछ बना रहा कुमार के घर में पहुँचा यर्मिया और उसने देखा कुमार को अब्जर्व किया कि कुमार बैठा हुआ है और चाक पर कुछ बरतन को बना रहा है कुमार के कुछ केरेक्टर यदि आप देखेंगे कुछ गुणों को यदि आप देखेंगे कुमार के मन में कुमार के दिमाग में एक विचार होता है एक छवी होती है उस मिट्टी के लिए, जो मिट्टी अभी ऐसी पड़ी हुई है, लेकिन उस कुमहार के मन में एक छवी है उस मिट्टी के लिए, इसलिए वो उस मिट्टी को लेता है और उसे अपनी चाक पर गुमाता है, वो कुछ बना रहा है, बनाने वाला, कुमहार क्या है, बनाने वाला पहली बात उसके मन में एक चवी होती है, एक प्लान होता है, एक योजना होती है मिट्टी के लिए, दूसरी बात वो उसे बनाता है, तीसरी बात का फोकस उसके आँखें उस मिट्टी पर लगी रहती है, वो जो बना रहा है उसका संपूर्ण फोकस उस पर होता है, उसको बन बिगड जाए, तो उसे तोड़कर फैकता नहीं है, बलकि उसे तब तक फिर से आकार देता है, जब तक कि उसकी छवी के अनुसार वो बनना चाहिए, चाहिए मिटी खराब हो गई, चाहिए वो एक कोने से तूट गया, चाहिए बनाते मनाते कुछ गड़बर हो गया, लेकिन फिर भी वो उसे छोड़ता नहीं, उसे त्यागता नहीं, उसे फैंकता नहीं, वो फिर भी उसे घुमाता रहता है, और अपनी समझ के अनुसार वो उसे बनाता रहता है, और रंत में क्या देखते हैं, एक सुन्दर बरतन, कुमार अपनी योजना के तहत बना कर तयार करता जिन बरतनों को आज हम यूज करते हैं अपने घरों में रखते हैं। इसी प्रकार से परमेश्यु का वचा ने यर्मिया के पास पहुंचा। और यर्मिया से कहा कि इसको अफजर्व कर। यर्मिया ने हो सकता है कि इन गुणों को अफजर्व भी किया। जो मैंने अभी बताया है उनको यर्मिया देख रहा है किस कुमार के अंदर कितना धीरज है। यस धीरज से उस मिट्टी को एक बरतन का रूप दे रहा है। ये कितना फोकस्ड है उस योजना के परती उस मिट्टी के परती उसे बनाने पे लगा हूँ। इसके मन में इसके दिमाग में एक योजना है उस मिट्टी के लिए इसलिए उसने इसे अपने हाथ में उठाया है और जब यर्मिया इस बात को देख रहा था तो अचानक से उसने क्या देखा कि वो मिट्टी तूट गई यदि आप मिर्साथ में चार पत निकाल लेंगे तो लिखा है कि जो मिट्टी का बासन वह बना रहा था वह बिगड़ गया यहाँ पर लिखा है तीसरी बात कि वो बरतन बनाते बनाते उस मिट्टी बिगड़ गई या फिर कह सकते हैं तूट गई या फिर वो थोड़ा उसको वो जो आकार देना चाहता था उससे अलग मुड़ गई तो यहाँ पर इस कुमार ने उसको फेका नहीं उसको रिजेक्ट नहीं किया कि यह तो मिट्टी खराब हो गई से फैंक दो नहीं उसनी क्या किया उसने धीरज रखा और बाइबल कहती है कि उसने अपनी समझ के अनुसार एक दूसरा बरतन बना दिया अपनी समझ के अनुसार एक और बरतन बना दिया उसने उसी मिट्टी को जो बिगड गई थी उसे फिर से एक अकार दे दिया रिबिल्ड कर दिया, पुनोह निर्मान कर दिया, एक सुन्दर बरतन में उसे ढाल दिया, दोस्तों परमेश्र आपको रिबिल्ड करना जानता है, परमेश्र आपको पुनोह निर्मान करना जानता है, हो सकता है इस मिट्टी की तरह है, आप भी बिगड गए हो, हो सकता है अपने सोचा वो आपके जीवन में नहीं हुआ हो लेकिन आज सुभे में मैं आपको उत्साइद करूँगा कि परमेश्र ऐसा समर्थी परमेश्र है, जो rebeld करने वाला परमेश्र है, जो रिस्तों को सुधारने वाला परमेश्र है, जो पनौन निर्मान करने वाला परमेश्र है, परस्ततियों को बदलने वाला परमेश्र है, जीवनों को बदलने वाला परमेश्र है, हमारा परमेश्र कुछ नहीं से सब कुछ बनाने वाला परम वो बिगडी हुई टूटी हुई चीजों को फिर से निर्मान करने वाला परमेशु और उन से फिर से सब कुछ अच्छा बनाने वाला परमेशु यहां पर परमेशु और यर्मिया को सिखा रहा है यर्मिया देख अब्जर्व कर इस कुमार को देख इस कुमार ने उस इसी परकार से यर्मिया को परमेश्रो का वचन कहता है पांच और छे पद ये दिया पढ़ेंगे तो वहां पर लिखा है कि तब यहवा का यहवचन मेरे पास पहुंचा हे इसराइल के घराने यहवा की यहवानी है कि इस कुमार के नाई तुमारे साथ क्या मैं भी काम नहीं क कर सकता देख जैसी मिट्टी कुमार के हाथ में रहती है वैसे ही हे इसराइल के घराने तुम भी मेरे हाथ में हो परमेश्रो एक बड़ी बात को यहां पर कहते है जैसे इस कुमार के हाथ में यह मिट्टी है ऐसे ही तुम मेरे हाथ में हो फरक नहीं पड़ता तुम बिगड सकता हूँ यदि तुम्हारी प्रस्ततियां बिगड गई हैं कराब हो चुकी है मैं फिर से उन्हें सही कर सकता हूँ मेरे पास लोटा हो यदि तुम मेरे पास आ गए तुम मेरे हाथों में हो मैं तुम्हें फिर से बनाना जानता हूँ मैं फिर से तुम्हें ढालना जानता हू मैं फिर से तुम्हें आगे बढ़ाना जानता हूँ, मैं फिर से तुम्हें चलाना जानता हूँ, मुझे पता है, क्योंकि मैं तुम्हारा कुमहार हूँ, मैं तुम्हें बनाने वाला हूँ, मेरे पास तुम्हारे लिए उत्तम योजना है, जो तुम्हारी हानी की नहीं है, प यदि तुम्हें त्यागा नहीं है, यदि तुम मेरे हाथों में हो, यदि तुम लोटाओ, तो मैं फिर से तुम्हें बनाऊंगा, मैं तुम्हें फिर से विल्डी करूँगा, मैं फिर से तुम्हें आगे बढ़ाऊंगा, मैं फिर से तुम्हें इस्तमाल करूँगा, अज सु बस आपको एक काम करना है, आपको फिर से परमेशुर की करीबी में आना है, क्योंकि उसने आपको reject नहीं किया, आप उसके हातों में हैं, उसने आपको reject नहीं किया, हलनकि आप बिगड़ गए, वो आपको कुछ बनाना चाहता था, लेकिन आप बिगड़ गए, आप उसकी यो पुमार के गुमार के गुन, कि वो दीरा रखता है, और हमारा परमेश्वर कुमार, वो दीरज रखने वाला परमेशु उसका फोकस केवल आप पर है उसकी नजरें केवल आप पर लगी हुई है वो आपको रिजेक्ट नहीं करना चाहता है वो आपको फिर से रिबिल्ड करना चाहता है फिर से बनाना चाहता है उसका ध्यान आप पर लगा हुआ है आप उसके हाथों में हैं तीसरी बात यदि बिगड़ गए है परस्तियां बिगड़ गई हैं आप परमेशर से दूर हो गई हैं कोई बात नहीं वो फिर से आपको रिबिल्ड करेगा वो फिर से आपको बनाएगा फिर से आपका निर्मान करेगा और लास्ट बार कि आप उसके हाथों में हैं चाहिए आप कहीं भी हैं चाहिए आपके परस्ततियां कैसी भी हैं चाहिए आप उससे कितनी भी दूर हो गए हैं लेकिन आप उसके हाथों में हैं यदि आप वापस आते हैं तो आपको फिर से निर्मान करेगा, आपको फिर से बनाएगा और आपको एक उपियोगी बरतन, एक आदर का बरतन आपको बना देगा, सुप्रभव आपको इस वचन के दोरा बहुत आइट से आसिस दे, आमीन. जय मैसी की, मेरा नाप मेरी जुलीतामरूमा है, मैं जाखनसी हूँ, मेरी गवाही ये है कि मेरी प्रेग्नेसी के दोरान, मुझे सबी डॉक्रों ने कहा कि मेरी नॉर्मल डिल्यू कोसिबल नहीं है, क्योंकि मेरी पहले ही सिजिरी डिलिवरी हो चुकी थी, ये मेरी दूसरी प्रेग्नेसी थी, और अगर मैंने नॉर्मल के लिए प्रोस किया, तो मुझे कॉम्टिकेशन हो सकते हैं, लेकिन मुझे विश्वास था कि मेरी डिलिवरी नॉर्मल हो सकती है, लेकिन जितने भी मैंने डॉक्टरों को दिखाया, सभी डॉक्टर ने कहा कि मुझे नॉर्मल के लिए पोर्स नहीं करना चाहिए, मैं ब्रदर पिके और शिट्रामरिता मसी के प्रेयर वीडियो सुबा साम देखा करती थी, मैं उनके वीडियो देख कर बहुत ही आसानमीत और सांतवाना पराथ करती थी, मेरी डेलेवी डेट भी पार हो चुकी थी, और मुझे डेलेवी प्रफून किया और उहां मेरे लिए प्रेयर हुआ, जिस दिन मेरे लिए प्रेयर हुआ उसी दिन मुझे डेलिविश्टर प्रेयर को को भी धनिवाद करती हैं प्रभु ने आसे सित करें ऐसे ही वे लोगों के जीवन में संत्वना और आसा का संचार करते रहें सभी को जय मसी की आइए मिलकर हम प्रात्न करें यदि आज आज आपके पास कोई भी प्रात्ना का विशे है उस बात के लिए आप चंतित हैं तरे सा इवन से परमेश्वर आपको महिमा देते हैं परमेश्वर जै जैकार करते हैं पिता तारीफ करते हैं क्योंकि आप इसके योग्ये हैं आप भले परमेश्वर हैं आपको वचन कहता है कि आप हमारी प्रात्नाओं को सुनने वाले परमेश्वर हैं आप हमारी प्रात्नों को स तुन कर उसका उत्तर देते हैं, मैं आपका धनेवाद करती हूँ प्यारे येशु, धनेवाद आपकी उपस्तिती के लिए, आपके पविद्रात्मा के लिए जुसाहियक के रूप में आपने दिया है, धनेवाद परमेश्य कि तुने हमारे गुनाहों को माफ किया, हमारे साथ किरदें तुने बिए सब्सक्राइबे परमेश्य के लिए जने वहाने गया पहर्तन वेधन उसे ।ोbas अपने हमें परमेश्य के वह गविद्रे प्राप्त करें प्रभू और हो वह न सारी बात उसे चुतकारए पाएं पृता, वह अपने जीवन के इन सारी प्रभू विजय पाज सके प्यारे परमेश्व पिता, आप हरें के जीवन में प्रभू एक बड़े बदलाओं को लेकर आएं परमेश्व पिता, प्रभू विशेश का प्रभू धनेवाद करते कि राद भर आपने अच्छी नीन से सुलाया, प्रभू अपने पंखों के आड पिता, वो जहां कहीं जाएं प्रभू वहां प्रभू आपकी उपस्तिती उनके साथ में हो पिता, काम सफल हो प्रभू जी ज्यान बुद्धी समझ से भरे परमेश्व, हर एक रुकावटे, हर एक बाधाओं को येश्व के नाम से हम दूर करते पिता, प्यारे प्रभू आ जैसे कि एक कुमहार प्रभू येश्व मसी मिट्टी को लेकर चाक पर रखता है और उसे एक सुन्दर आकार देता है, जब तक कि वो बरतन ना बन जाए, तब तक वो उस पर फोकस करता है, उस पर मेहनत और परिश्व करता है, उसे प्रकार प्रभू जी, आप कुमहार है पर मिट्टी है परमेश्वर, आपने हमें रचा है, बनाया है, आप प्रभू येश्व मसी रिबेल्ड करने वाले परमेश्वर है, आप रचने वाले परमेश्वर है, आप बनाने वाले परमेश्वर है, और आपका फोकस प्रभू हमारी ओर है परमेश्व पिता, आपकी प्रभू आज यदि ऐसी परस्ततिय है प्रभू मानू कि चात पर मिट्टी को रखा जाता है और जब कुमहार बरतन को बनाते तो कई बरतन प्रभू तूट जाते हैं या फिर वो अच्छे नहीं बन पाते हैं मैं प्रात्न करती प्रभू यदि आज कोई ऐसा है प्रभू मैं अं लथा है टो आज अज सब्सक्रा आज प्रभू यशु मसीनगार के देला इन परिवार को रिचतो परभू आप अदबुद-कार Yeah Q करें प्रभू जी एक कुमहारह मैं प्रात्न करती पिता परमेश्य प्रभू जीli, आज इन भाई बेहनों के रिष्टों में प्रभु आप अद्भुत कारिय करें प्रभु जी एक कुमहर की तरह प्रभु इनके रिस्तों को बनाए प्रभु जी इनके जीवन को बनाए प्रभु इनके शरीर को बनाए प्रमेश्व पिता प्यारे प्रभु आज जो कुछ भी अपने जीवन में बहुत बुरे हालतों से गुझर रहे हैं प्रभु आप फिर से पुनाः इन्हे निर्मान करे परमीश फिर से परमीश प्रभु इन्हें एक अच्छा बरतन बनाए परमीश पिता, जो इस्तमाल हो उपयोगी हो पिता, मैं धन्यवात करती हूं परमीश जब इंचारर एक रूप से बहुत जादा कमजोर हो गए हैं दुरबल हो गए हैं बिमारियों ने इनके शरीर को कमजोर कर दिया पिता मैं प्रातने करती हूं सारी बिमारियों को मैं कहती हूं डांटती हूं हर एक बिमारी को दर्द तक्लीव घाव चोट इनफैक्शन ऐलर्जी को इसी वक्त इनके शरीर से निकल कर जा जाओ येश्यू के नाम से, चोटे बच्चे इसी वक्त येश्यू के नाम से चंगे हो जाए, नौजवान बुजर्गलों इसी वक्त येश्यू के नाम से हम इने चंगा होने की आग्या देते हैं, परमेश्यू हर एक रोग, हर एक बिमारी, हर एक टकलीव से हम कहते हैं, प्रभू बुरे हालातों को प्रभू आफ दूर करें और सब कुछ इनके ज्वन में अच्छा और बाधर करें परमेश्यु पिता दने वाद करतें प्यारे परमेश्यु पिता मेरे प्रभू जब रिष्टों में प्रभू बहुत जादा दूरियां आ गए ये प्रभू, हजबन वाइफ ने एक दूसरे को छोड़ने का विचार किया है, परिवारों में परमेश्व बहुत जादा गड़बडी पैल चुकी है, मैं प्रात न करती हूं प्रभू, ये श्मसी आफ़िट स पुन्हा निर्माण करे परमेश्व पिता, प्रभू धनेवाद करते पिता, जैसे कि एक कुमार प्रभू मिट्टी को जो बनाता है, तो उसका पूरा ध्यान उसे बनाने में रहता है, उसी प्रकार प्रभू, जब हम आपके बेटे और बेटिया हैं, तूने हमें बनाया है प्रभु तु हमें सफल करना, आशिशित करना, प्रभु चुटकारा देना जानता है, आज जितने भी लोग प्रभु प्रभु दुष्टात्मा से ग्रसित हैं, येश्यू के नाम से प्रभु तेरा चुटकारा उनके जीवन में आए, इसी वक्त वो चुटकारा पाए, प्र पंषब प्रभुप तु करती हैं нуж 6ाल में वाऩशियू करती हा आज आज बहुतमारे अर इनके श मुफटर गर काहां दे प्रभु ये जितने पार्मेश्यू को सफल करें जहां कहीं ये जाए, आपक इस carbonologist, वह मत्युक कर रहे हैं उन सारी नेगटिव बातों के उपर प्रभू देरे वचन को ले कर यह प्रभुता करने पाए हें हर प्रकार की गलत बातें इन्हे छोड़ कर चली जाने यह'shu के नाम से प्रभू जितने भाई बेन कंपटेडिव एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं प्रभू उनकी साहता करें कि वो कौलिफाइड हो और हायर एंड हायर पोस्ट पर प्रभू वो नियुक्त होने पाए पिता मैं धन्यवाद करती हूं प्रभू बेस्ट जॉब बेस्ट प्रभू किसी भी घटी कमी में न रहें किसी के आगे हाथ फैलाने वाले ना हो पर इनके अंजल के भंडारों पर इनकी कमाईयों पर प्रभू तेरी आशीश हो पिता मैं धन्यवाद करती हूं यश्यू एक-एक को तेरे नाम से आशीज देते हैं इस सुभा के समय प्रभू आज इनकी सिच्वेशन बदलने पाए आज से परमेश्व पिता एक नए बरतन की तरह इस्तमाल होने पाए पिता उपयोगी है मेरे प्रभू धन्यवाद करते हैं सब कुछ आपके हाथों में देते हैं जितनों ने प्रात्न विंतियों को यूट्यूब कमेंस इं आमीन और आमीन